हेलो गाइज, आज हम करने वाले हैं inline CSS. Basically inline CSS क्या होती है, कैसे यूज करते हैं, चलो हम स्टार्ट करते हैं। inlinecss होती है बेसिकली जो होती है हमारी सिंगल सिंगल लाइन को, मतलब कोई भी हेडिंग या फुटर या कोई टेक्स्ट हो उसको चेंज करने के लिए हम inlinecss का यूज करते हैं। ठीक है, चलो हम स्ट्रक्चर बना लेते हैं। बेसिकली बेसिक स्ट्रक्चर बना लेते हैं एचटीएमएल का, फिर बताएंगे inlinecss के बारे में। ठीक है, ये हमारा हेडर, इसके अंदर आएगा हमारा टाइटल। ठीक है, ये हमारा टाइटल क्लोज टाइटल, इसके अंदर लिख लेते हैं inlinecss. ठीक है, और फिर हमारा आता है बॉडी, बॉडी के अंदर लिखेंगे हम अपना, यहाँ पर लिखते हैं बॉडी। ठीक है, और यहाँ पर बॉडी क्लोज कर देते हैं। अब इसके अंदर अप्लाई करेंगे हम। ठीक है, बेसिकली inlinecss हमारा स्टाइल के अंदर होता है। ठीक है, जो भी हम करेंगे एट्रीब्यूट होगा, जो हमारा प्रॉपर्टी होगी इसके अंदर होगा। चलो हम लिख लेते हैं, पहले हेडिंग के अंदर लिख लेते हैं। हमने एचटीएमएल में बताई भी थी हेडिंग के बारे में अच्छे से। ठीक है, उस पर जाके देख सकते हैं आप क्या होती है हेडिंग हमारी। इसे क्लोज कर देते हैं, एच वन क्लोज, इसके अंदर स्टाइल लगा लेते हैं हम। inlinecss कैसे यूज होती है, style equal double prime, sorry double prime, ये हमारी होती है प्रॉपर्टीज के अंदर लिखा जाएगा हमारा जो कलर होगा, कलर हमें जो कलर देना रेड कलर। ठीक है, और इसे क्लोज कर देते हैं। फिर आता है इसके अंदर लिखा जाएगा जो टेक्स्ट लिखेंगे welcome to, welcome to my यूट्यूब चैनल, ठीक है। हम इसे सेव कर देते हैं। सेव हमने किया inline C S S dot H T M L से सेव कर रखा है, ठीक है। अब चेक करते हैं हमारा आउटपुट में क्या आ रहा है। रिफ्रेश करते हैं इसको, ये देखो रेड कलर हो गया ना। हम inlinecss का सिंगल एलिमेंट के लिए यूज करते हैं, सिंगल लाइन के लिए यूज करते हैं, ठीक है। और फिर आता हमारा, इसे हम कॉपी करके दिखाते हैं, एक और ले लेते हैं हम हेडिंग, ठीक है। इसको ले लेते हैं हेडिंग टू, ये हो गया हमारी हेडिंग टू। इसके अंदर देते हैं स्टाइल में style equal double prime colour, कोई भी कलर देना, साइज देना, फॉन्ट देना, आप यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। इनलाइन से ऐसा हमारी बॉडी के इसके अंदर यूज होगी, कोई भी हेडिंग, हेडिंग या पैराग्राफ हो, ठीक है। और यहाँ पर लिख लेना कोई भी टेक्स्ट, हेलो। सेव करते हैं, देखते हैं हमारा कलर नहीं दिया ना अभी हमें, कलर देते हैं इसको यहाँ पर कलर पिंक, क्लोज कर देते हैं, ये देखो, ठीक है। और फिर देखते हैं हमारा रिफ्रेश करते हैं, और ये क्या प्रॉब्लम होगी चेक करते हैं। inlinecss वन पर ही देना पड़ेगा, वन, ठीक है। सिंगल लाइन के लिए यूज होती है हमारी, ठीक है। सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, ये देखो पर्पल कलर है हमारा, पिंक कलर दिया था हमने, ये देखो इसमें रेड था। ये होती है हमारी inlinecss, ठीक है। अगली वीडियो में जानेंगे हम इंटरनल सीएसएस क्या होती है, ठीक है। Thank you guys, आज की वीडियो में इतना ही।